मस्कार दोस्तों मैं पॉंसर आप सभी छात्रों का एक बार फिर स्वागत और अभिन्दर करता हूँ चलिए दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि वास्तों में हमारा जो यूपी वोड एकजाम 2023 का जो रजल तहे ओ कब आएगा बात करें दोस्तों इसके पहले सबसे पहले जो यूपी वोड का जितने विच्छात्रे ने एकजाम दिया है इनकी कौपियों का मूल लेंकर दोस्तों पूरी तरह से समाप्त हो गया है अभी हभी हमारे साथ में जो भी अध्यापक सिच्छा का पिजाचने के लिए गये थे वो बोले थे कि भाई आपकी बार लगभग 9 से 10 दिन में ही मूल लेंकर समाप्त हो गया है और बहुत जल्द से जल्दी जारी हो जाए और अगली करच्छा में उनको क्या किया जाए अभी सर कराने का मौका मिल जाए तो दोस्तों मैं आज इसी पर चर्चा करने वाला हूँ वीडियो को इन तक देखना होगा और समझ में आएगा कि आज हम आप लोग को क्या बताने वाले हैं ठीके त ठीके और ये रेजल्ट आप अपनी मुबाइल में आप देखा जाती है जो यूपी बोर्ट एक्जाम होता उस पे आपका सरकाई रेजल्ट पर जा करके भी देख सकते हैं उसके लिए एक अलग से बेप साइड होती है उस पे भी आप जा करके देख सकते हैं ठीके और ये अगर बात करें बहुत ही आसान होगा दोस्तों ठीके बहुत अच्छा रेजल्ट आने वाला है कहा जाता है कि अब की बार बहुत सारे बच्चोंको पास oh सोरी फैल नहीं किया गया है जादा करके 95% रेजल्ट आने के चांसे से है दोस्तों ठीके तो बस मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगली क्लास की आप लुग बहतर तयारी करते रहे आने वाले समय में आप लुग का जो भी हो ओ आप लुग के लिए बहतर गुजरे ठीके अगर दोस्तों आप लोग अपनी पढ़ाई को बढ़िया से रखेंगे मेंटेन आप लोग अपनी तयारी नहीं करेंगे तो मज़ा नहीं आएगा दोस्तों मैं आप लोग को बता दू एक चीज और जो इस्टुडेंट आपकी बार यूपी बोर्ड एक्जाम दोजार चौबिस कर रहे हैं कहा जाए कच्छा बारा के ओ इस्टुडेंट के लिए मैं हर एक चाहता हूं कि आप सब लोग मिल करके आपनी तयारी करिए आने वाले समय में आप लोग का जो इक्जाम है और अच्छे से निकले तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते हैं एंगली क्लास में आप सभी लोग को लब यू बाई टाटा